हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड, अगर आप बची हुई ब्रेड से कुछ टेस्टी और अलग सा नाश्ता बनाना चाहते हैं तो एक बार इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और खाने में एकदम करारा होता है बाहर से और अंदर से होता है एकदम रुई जैसा सॉफ्ट। तो यहाँ पे हमारे पास चार बची हुई ब्रेड थी, तो हमने सोचा कुछ टेस्टी सा नाश्ता बना लेते हैं। तो जब भी कभी आपके पास ब्रेड बच जाए तो आप इस तरीके से ये नाश्ता बना सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में और पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं और सभी लोग इस रेसिपी को मांग मांग के खाएंगे, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने चार स्लाइस लिया है ब्रेड के। तो अगर आपकी फैमिली लंबी है तो आप ब्रेड की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे मैंने व्हाइट वाला लिया है, आप चाहे तो ब्राउन वाला भी ले सकते हैं या फिर आप यहाँ पे गेहूँ वाला ब्रेड भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ब्रेड के जो स्लाइस थे वो मेरे लार्ज वाले हैं, अगर आपके स्मॉल वाले हैं तो आप आठ पीस लेना। तो फ्रेंड, अगर आपको इस रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाए सबसे पहले। अब हम क्या करेंगे, ब्रेड को हम इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। यहाँ पे हमें ब्रेड की साइडों को निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने ब्रेड से ब्रेड पकौड़ा, कटलेट या फिर सैंडविच तो बहुत बार खाया होगा, लेकिन एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो इसके सामने आप समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मोटा-मोटा सा हम तोड़ लेंगे। तोड़ने से क्या फ़ायदा होगा, जब हम इसे यूज़ करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी यूज़ करने में। ये देखिए इस तरीके से रफली मैंने कट कर लिया है। तो फ्रेंड, आप हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा ताकि मैं आपको वीडियो में thank you बोल सकूँ। तो यहाँ पे हम सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार ले लेंगे, ना बड़ा वाला और ना ही मीडियम वाला, सबसे छोटा वाला लेना है। और उसके अंदर हम इस तरीके से ब्रेड के स्लाइस को जो हमने तोड़ के रखा है डाल देंगे। और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा चाट मसाला एक चुटकी और एक चुटकी हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। बस इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं ऐड करना है। और अब हम ना पानी डालेंगे ना ही कोई मसाले डालेंगे, हम इसको कवर करके बिल्कुल अच्छे से इसको पीस लेंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसको हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, इसको हमें दरदरा पीसना है। तो चलिए पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है। यहाँ पे पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती। इस तरीके से मैंने इसको दरदरा रखा है। यहाँ पे आपको भी इसे दरदरा रखना है। दरदरा रखने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा रेसिपी में। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ट्रांसफ़र कर लिया। अब चलते हैं गैस की तरफ, फटाफट रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड आ गए हैं गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली, आप चाहे तो इसकी जगह पे पैन भी ले सकते हैं। जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी हो इस तरीके से फैला हुआ लीजिए। जैसे ही हमारा कढ़ाई गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। जैसे ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा हम इसके अंदर डालेंगे राई, जो बारीक वाली है, सरसों मोटे वाली होती है। और इसको चटकने के बाद इसमें एक चुटकी जीरा डाल देंगे और एक चुटकी हम हींग डालेंगे। तीनों के कॉम्बिनेशन से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। फिर इसके बाद हमने एक इंच का अदरक लिया, जिसको इस तरीके से मोटा-मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। अगर आप चाहें तो अदरक का पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से अदरक डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा।
अब इसमें हम एक मीडियम साइज़ की प्याज डाल देंगे, जिसको हमने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते तो प्याज को स्किप कर सकते हैं डियर। यहाँ पे प्याज को हमें ना ब्राउन करना है, ना ही इसको हमें गोल्डन करना है। बस हमें इसका कच्चापन दूर करना है और प्याज जब हमारी हल्की हल्की सी पिंक हो जाएगी, यानी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, तब तक हम इसको पकाएंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज बिल्कुल अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे कैल्शियम से भरपूर शिमला मिर्च, जो मैंने ग्रीन वाले लिए हैं, एक चम्मच लिया है। तो यहाँ पे वेजिटेबल आप रेसिपी में ऐड करेंगे तो बच्चे खा लेंगे। वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं, उनके बहुत ज़्यादा नखरे होते हैं। तो कैल्शियम से भरपूर शिमला मिर्च हमारी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, हड्डियों को मजबूती देती है। यहाँ पे मैंने ग्रीन वाली ली है, आप चाहे तो येलो और रेड वाली भी ले सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे गाजर। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक मीडियम साइज़ की गाजर को इस तरीके से ग्रेट करके लिया है, क्योंकि आजकल के बच्चे बाहर खेलने नहीं जाते जितना वो मोबाइल और टीवी में गेम खेलते हैं, तो जिसकी वजह से उनकी आंखों में चश्मा लग जाता है। तो अगर आप गाजर खिलाएंगे तो उनकी आंखें स्वस्थ रहेंगी और चश्मे का नंबर नहीं बढ़ेगा। अगर आपके बच्चे के चश्मा नहीं लगाए तो लगेगा भी नहीं आगे। तो यहाँ पे देखिए गाजर को मैंने ग्रेट करके लिया, आप चाहे तो छोटे-छोटे टुकड़े करके भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप अपनी मनपसंद कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। मैंने बेसिक ऐड किया है, जो मैंने शिमला मिर्च, गाजर और प्याज ऐड किया है। आप इसमें पत्ता गोभी, फूल गोभी, मटर, यानी जो भी आपके फ्रिज में वेजिटेबल आपके पास हो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं डियर। फिर इसके बाद हम इस पर डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया, आप चाहें तो पुदीना भी डाल सकते हैं, कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हरा धनिया डालते समय आपको ख्याल ये रखना है कि हरा धनिया में बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। हरा धनिया को अच्छे से वॉश करने के बाद फैन के नीचे रख देना है। जब उसका सारा पानी ख़त्म हो जाए तब उसको कट करके डालना है। यहाँ पे वेजिटेबल को हमें पकाना नहीं है, तो बस अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मिश्रण को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे देखिए एक बड़े साइज का बर्तन ले लिया। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, अब इसके अंदर हम डालेंगे हर किचन में मौजूद गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिससे हम लोग रोटी बनाते हैं, चपाती बनाते हैं। वेट है ये हमारा 150 ग्राम है, नाप में एक कप है। अगर आपके पास इस तरीके से मेजरमेंट कप नहीं है तो आप नॉर्मल घर वाली कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस रेसिपी में आपको मेजरमेंट का खास ख्याल रखना है। तो आटे को हम ट्रांसफ़र कर देंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना, जितना खाते हो उतना डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून डाला है। फिर थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, जिससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। अगर आपके पास कुटी वाली ना हो तो आप पिसी वाली भी ले सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे अजवाइन चौथाई चम्मच, जिसको हम इस तरीके से मसल कर डालेंगे। अजवाइन डालने से टेस्ट भी अच्छा आता है और अजवाइन आपके पेट के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होती है। फिर थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और अब इसके अंदर हम डालेंगे ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल मत डालना। ऑयल कितना डालना है, एक छोटा चम्मच और फिर इसके बाद आधा चम्मच। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच डाला है क्योंकि मेरा छोटा चम्मच था। अगर आपका बड़ा है तो आप सिर्फ एक चम्मच डालना। आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इस तरीके से मुट्ठी बांध के देखेंगे। अगर मुट्ठी बांधने पे बंध रहा है तो समझ जाइए परफेक्ट है। अगर नहीं बन रहा है तो आपको थोड़ा सा ऑयल और डालना है। यहाँ पे हम ले लेंगे रूम टेम्परेचर का पानी, ना ठंडा ना गर्म। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका आटा लगाएंगे। आटा हमें बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा लगाएंगे।
तो यहाँ पे देखिए, जैसे मैं हल्के हल्के हाथों से लगा रही हूँ उसी तरीके से आपको आटा लगाना है। आटे को बहुत ज़्यादा टाइटली हाथ से लगाते हैं तो क्या होता है, आटा हार्ड हो जाता है और नाश्ता हमारा कुरकुरा और क्रिस्पी नहीं बनता है। तो बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है जब वो नाश्ता गरम-गरम खाते तब तो क्रिस्पी रहता है, लेकिन जब छोड़ देते हैं एक घंटे बाद खाते तो सॉफ्ट हो जाता है। उसका कारण ये है कि आप आटा लगाते समय बहुत टाइट हाथों का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे देखिए बातों ही बातों में हमारा आटा अच्छे से लग गया है। इतना आटा लगाने मुझे कितना पानी लगा है आइए आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक गिलास पानी लिया था जिसमें मुझे आधा इस्तेमाल हो गया, आधा हमारा बच गया है। अब नॉर्मल आटे की तरह हमें इसे गूंदने का झंझट नहीं करना है। हम इसे 5 मिनट का रेस्ट देंगे ताकि आटा अच्छे से फूल जाए। अगर आपको ज़्यादा जल्दी तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल सकते हैं। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं, दूसरा काम करते हैं जब तक आटा फूलता है। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली, आप चाहें तो पैन भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। कढ़ाई को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें एक में छोटा चम्मच तेल डालेंगे, आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें हम एक चुटकी डालेंगे हींग, सिर्फ एक चुटकी डालना है तो मैं चुटकी से ही डाल रही हूँ। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। एक ग्रीन चिली जिसको इस तरीके से तोड़ कर डाल देंगे। एक साबुत खड़ी लाल मिर्च को भी इसके तोड़ लिया है, ये डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च और साबुत खड़ी लाल मिर्च का दोनों का इस्तेमाल किया है। दोनों के मिश्रण से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट निकल कर आएगा। तो यहाँ पे हमें प्याज को काला नहीं करना है, बस हल्का सा इसको हमें पका लेना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो 2 से 3 मिनट प्याज को पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए 1 मिनट तक मैंने प्याज को पका लिया है। प्याज का जो कच्चापन था वो निकल गया है और प्याज हमारी हल्की सी ट्रांसपेरेंट होने लगी है। बस इतना पकाना है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन या ब्राउन नहीं करना है। फिर इसके बाद हम इसमें 3 कलियाँ लहसुन की डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं डियर, अगर खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा। फिर 1 इंच का अदरक डालेंगे जिसको हमने छिलके के साथ डाला है, सिर्फ 1 इंच का डालेंगे, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा अदरक का इस रेसिपी में। फिर इसके बाद हम इसमें 1 चम्मच चने की दाल डाल देंगे जिसको मैंने कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया है, भिगो कर नहीं लिया है। तो चने की दाल अगर आपके पास ना हो तो आप इसकी जगह पे मसूर की दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसकी जगह पे धुली हुई उड़द की दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दाल को हमें डाल के 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेना है। दाल को हमें यहाँ पे कच्चा ही इस्तेमाल करना है, भिगा के नहीं लेना है। तो यहाँ पे जब आप इसको 5 से 10 मिनट धीमी धीमी आंच पे भूनते हैं तो दाल का जो कच्चापन है वो निकल जाता है। यहाँ पे आपको गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम पे इसको नहीं भूनना है, नहीं तो दाल बहुत ही जल्दी काली हो जाएगी और काली हमें नहीं चाहिए। फिर इसके बाद हम इसमें डाल देंगे सूखा नारियल, जो हमने 1 चम्मच नारियल को इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आपके पास सूखा वाला ना हो तो आप फ्रेश, फ्रेश वाली नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपके पास सूखा वाला नारियल ना हो तो आप इसकी जगह पे फ्रेश वाली नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास नारियल ही ना हो तो आप इसकी जगह पे सफ़ेद तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब इसमें हम डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे ये गया हमारा थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हम इसके अंदर डालेंगे चाट मसाला, और कोई इसके अंदर मसाले नहीं जाएंगे। और अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मिश्रण को हम ठंडा कर लेंगे। तो चलिए ठंडा करने के बाद आपसे मिलते हैं।
तो यहाँ पे देखिए इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छुपा रहे हैं, हल्का सा गुनगुना होगा तो चलेगा। अब हम क्या करेंगे, सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार ले लेंगे और उसके अंदर इसको ट्रांसफ़र करेंगे। और अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, ज़्यादा पानी नहीं, सिर्फ एक से दो चम्मच। और अब इसको हम कवर करके बिल्कुल अच्छे से इसको पीस लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए पेस्ट बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है, पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, अच्छे से पिस गया है। अब इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब आप चाहें तो इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी तड़का, जिससे इसका लुक भी बढ़ जाएगा, टेस्ट भी बढ़ जाएगा और इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे हम गैस को ऑन कर लेंगे, गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इस तरीके से तड़का पैन रख देंगे। और अब हम इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे, फिर इसके अंदर ऑयल डालेंगे ताकि ये फटाफट गर्म हो जाए और ऑयल हमारा जल्दी से गर्म हो जाए। तो यहाँ पे देखिए गर्म हो चुका है तड़का पैन। अब इसके अंदर ऑयल डाल देंगे एक छोटा चम्मच। ऑयल को भी बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तक ऑयल गर्म हो गया हम आपको बता देते हैं हमने क्या लिया है। हमने लिया है थोड़ा सा सरसों और थोड़ा सा सफ़ेद तिल और एक चुटकी हींग। बस इसको डाल के चटका लेंगे 10 से 15 सेकंड, काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जब ये चटक जाएगा तो इस तरीके से गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और इसको ऐड करने के बाद अब हमारा देखिए चटनी का जो लुक है वो कितना प्यारा हो गया है और टेस्ट भी बढ़ गया है। चलिए आपको मिला देते फिर दिखाते हैं। ये देखिए तो यहाँ पे इस चटनी के साथ आप कोई भी नाश्ता सर्व करेंगे जो उसका टेस्ट है वो दुगना नहीं चौगुना हो जाएगा। देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने लिया है आलू। आलू बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है तो इस रेसिपी में हम आलू का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन डालेंगे तो नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। यहाँ पे देखिए आप आलू की जगह पे पनीर ले सकते हैं या फिर पत्ता गोभी को ग्रेट करके ले सकते हैं या गोभी भी ले सकते हैं अगर आपको आलू नहीं खाना है तो। यहाँ पे वेट ने आलू हमारा सौ ग्राम है और संख्या में दो आलू है। अगर आपकी फैमिली लंबी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे आलू को मैंने बॉईल करके ठंडा करके लिया है, गर्म आलू का इस्तेमाल इस रेसिपी में नहीं करना है। यहाँ पे हम आलू को फटाफट छील लेंगे। तो जब तक हम आलू को छील रहे हैं आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करके हमें बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लग रही है और आप इस रेसिपी में क्या और चेंज करके बनाते हैं या फिर रेसिपी को इसी तरीके से बनाते हैं। और आप अपनी रेसिपी भी बताया कीजिए ताकि मैं आपकी रेसिपी भी अपने चैनल पे बना पाऊँ। तो यहाँ पे देखिए आलू को ठंडा कर लिया। अब यहाँ पे ग्रेटर ले लेंगे और इस तरीके से ग्रेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बारीक वाला ग्रेटर नहीं लिया है, मीडियम वाला लिया है, ना बहुत बड़ा वाला। तो ग्रेट करने से क्या होगा, आलू के जो बड़े-बड़े टुकड़े होंगे वो नहीं होंगे। तो ये जो बड़े-बड़े दिख रहे हैं इसको हम साइड में रख लेंगे कटोरी में, इसको हम सब्जी में इस्तेमाल कर लेंगे, वेस्ट बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इस तरीके से आलू को ग्रेट करके लेंगे तो टेक्सचर रेसिपी का बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आप मैश करके ले रहे हैं तो आपको एक बात का ख्याल रखना है कि आलू को अच्छे से मैश करना है, जितने भी बड़े-बड़े टुकड़े हैं उसको आपको हटा देना है।
तो ये रेसिपी बहुत ज़्यादा यूनिक होने के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा ऑसम रेसिपी है। जैसा कि मेरे चैनल का नाम ही ऑसम है तो मेरी रेसिपी आप ट्राई करेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने अच्छे से जो बड़े बड़े टुकड़े दिख रहे हैं उसको फिर से इस तरीके से अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि वेस्ट ना हो और जो बड़े बड़े दिख रहे हैं उसको हम साइड में रखेंगे। तो चलिए हाथों को वॉश कर लेते हैं, फिर इसके बाद हम आगे का काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हाथों को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसके अंदर हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। क्या क्या आइए आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून सौंफ, जिससे बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट दोनों आएगा। फिर थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च, जिससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, क्योंकि हमारे पास पिसी वाली नहीं थी। अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं, कुटी वाली डालेंगे तो लुक भी अच्छा आता है। फिर एक ग्रीन चिली, क्योंकि हमने इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाली है। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ग्रीन चिली को स्किप कर सकते हैं। फिर चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून तक गरम मसाला, जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून डाला है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, जो हमने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया। अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो आप इसकी जगह पे पुदीना भी डाल सकते हैं या कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे जो हमारी वेजिटेबल थी बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो चुकी है। तो यहाँ पे वेजिटेबल को हल्का सा सौटे करके डालेंगे तो उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और रेसिपी को पकाने में आपको टाइम बहुत कम लगेगा। तो देखिए इस तरीके से हम सारा ट्रांसफ़र कर देंगे और यहाँ पे अब हम हाथ से काम करेंगे। यहाँ पे हमें चम्मच का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि हाथ से जो मिलेगा उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट निकल के आएगा। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब आप इसको चख लीजिए, अगर आपको कुछ भी कम ज़्यादा लगे तो आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसके अंदर हल्दी नहीं ऐड की है, आप चाहें तो थोड़ी हल्दी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे हल्दी नहीं डालनी थी क्योंकि मुझे नाश्ते का कलर बहुत ही अच्छा चाहिए। हल्दी डालने की वजह से कलर पीलापन आ जाता है और नाश्ते का जो नेचुरल कलर होता है वो नहीं आ पाता है, तो आप इसमें हल्दी भी डाल सकते हैं। तो मैंने चख लिया, परफेक्ट है, काफ़ी ज़्यादा चटपटा है। अब इसको हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि जो हमने सारे फ्लेवर डाले हैं वो बिल्कुल अच्छे से आपस में दोस्ती कर ले यानी समा जाए, और दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं, तब तक दूसरा काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक बर्तन ले लिया। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे आइए आपको बता देते हैं। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच मैदा। अगर आप चाहें तो गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ दो चम्मच मैदा डालेंगे तो बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर आएगा रेसिपी में। और एक टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसकी जगह पे क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसकी जगह पे सूजी को बारीक करके ले सकते हैं या फिर कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं। अगर आपको चावल के आटे की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चावल का आटा बनाने के लिए आपको चावल को भिगो देना है, फिर उसको अच्छे से पोंछ के फैला देना है। यहाँ पे आपको धूप में नहीं फैलाना है, आपको इसे छाँव में चलाना है, यानी फ़ैन के नीचे, और जब चावल सूख जाए तो उसको मिक्सी जार में डाल के ग्राइंड करके छान लीजिए, चावल का आटा घर में तैयार हो जाएगा। अगर आपको फिर भी समझ में ना आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके लिए इसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगी। थोड़ा सा कुटा हुआ लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा नमक, एक चुटकी, और एक चुटकी हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हम ले लेंगे रूम टेम्परेचर का पानी, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे एक साथ पानी डालने की गलती मत करना, नहीं तो गुठलियाँ पड़ जाएगी। अगर एक बार लम्स पड़ गया तो आपको हटाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी और आपका टाइम भी बर्बाद होगा और हाथ भी दर्द होगा। तो यहाँ पे हमें जो घोल बनाना है वो बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा पतला। अभी आपको ये थोड़ा सा पतला लग रहा होगा, लेकिन जब ये फूल जाएगा तो अपने आप गाढ़ा हो जाएगा, क्योंकि हमने इसके अंदर जो चावल का आटा डाला है, मैदा डाला है, वो फूल जाता है। अगर आपको ज़्यादा जल्दी तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा ऐड कर सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्दी नहीं रहेगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारा बैटर हो गया है। अब इसको हम दो मिनट का टाइम देंगे, तब तक हम इसको साइड में रखते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो था इसमें सारे फ्लेवर समा गए हैं और इतना बैटर लगाने मुझे एक गिलास पानी में सिर्फ आधा गिलास पानी इस्तेमाल हुआ है। अगर आप कप से लगाएंगे तो आपको एक छोटा कप पूरा लग जाएगा, गिलास से लगाएंगे तो आधा गिलास। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से सारे फ्लेवर इसके अंदर समा गए हैं। तब इसके बाद जो हमारा ब्रेड था, जो हमने इस तरीके से स्लाइस करके रखा था, सॉरी ब्रेड को इस तरीके से पाउडर बना के रखा है दरदरा, उसको हम आधा ऐड कर देंगे, आधा बचा लेंगे और इसको अच्छे से हाथों से फिर से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे जो सब्जियों ने पानी छोड़ा होगा या फिर आलू का जितना भी मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए, तो देखिए इस तरीके से रेडी हो चुका है। अब अपने आटे को हम चेक कर लेंगे और इसको फिर से एक मिनट का टाइम देंगे ताकि जो हमने ब्रेड इसके अंदर डाली है पीस के वो अपना काम कर दे और इसकी सारी नमी ख़त्म कर दे। अगर आप ब्रेड डाल के इसकी नमी नहीं ख़त्म करेंगे तो ये रेसिपी आप स्टोर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आलू में खुद का मॉइस्चर होता है, वो ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं, आटे को चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड 5 मिनट हो चुका है, आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से फूल गया है, बिल्कुल भी गूंदने का झंझट नहीं हुआ है इस रेसिपी में। और आप भी आटे को रेस्ट देंगे तो आपका आटा अच्छे से फूल जाएगा। अब थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे, 1 से 2 बूंद, और आटे को हम 10 से 15 सेकेंड मसलेंगे। मसलने से दो फायदे होंगे, एक तो आटा हमारा बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, लचीला हो जाएगा और नाश्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ पे देखिए ये प्रोसेस आपको ज़रूर करना है। आटे को अच्छे से 10 से 15 सेकंड मसलना है। बहुत ही कम टाइम में आप इसको आटे को इस तरीके से मसल कर रेडी कर सकते हैं। अब यहाँ पे आटा हो गया है रेडी, अब इसको हम बनाना शुरू करेंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही अनोखा तरीका इस रेसिपी को बनाने का। तो वीडियो को आप लोग केयरफुली देखिएगा और जैसे जैसे मैं बताती हूँ उसी तरीके से फॉलो करेंगे तो आपका रिजल्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम आटे को कर लेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, आटे को हम इस तरीके से छोटे-छोटे पार्टीशन में डिवाइड करेंगे।
ये देखिए, और यहाँ पे हम रख देंगे बाकी को और एक के साथ हम काम करेंगे। तो यहाँ पे हमें एक आटा ले लेना है, यानी इस तरीके से एक पार्ट को, और 10 से 15 सेकंड इसको अच्छे से मसलते हुए इसकी लोई बनानी है। जैसे हम चपाती के लिए लोई बनाते हैं उससे थोड़ा सा ये मोटी है, चपाती के इतनी नहीं रखनी, उससे थोड़ा सा मोटी लोई बनानी है, जैसे नॉर्मल आटे की रोटी होती है। और थोड़ा सा हम सूखा आटा डाल रहे हैं, जिससे क्या होगा जब हम इसको शेप देंगे और डिज़ाइन डालेंगे तो ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो ये रेसिपी अगर आप फैमिली वालों को बना के खिलाएंगे तो सभी लोग आपसे पूछेंगे कैसे बनाया है, और बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में देंगे तो टीचर भी आपसे फ़ोन करके पूछेगी रेसिपी कैसे बनाई है, कैसे ये डिज़ाइन डाली है। तो यहाँ पे देखिए चूरा सूखा आटा डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ले लेंगे बेलन और इसको बेलेंगे। यहाँ पे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको इसको प्रॉपरली बेलना है और रोटी के इतना मोटा रखना है, बहुत ज़्यादा ना मोटा ना बहुत ज़्यादा पतला, जैसे हम रोटी बनाते हैं उसी तरीके से। चलिए इसको बेल लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको बेल लिया है। यहाँ पे मैंने इसको ना बहुत ज़्यादा मोटा रखा है ना बहुत ज़्यादा पतला रखा है। अगर आप रोटी से हल्का सा मोटा बनाएंगे तब तो चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा मत बनाइएगा। अब इसमें हम डालेंगे सुंदर से डिज़ाइन। डिज़ाइन डालने के लिए हम कैसे डिज़ाइन डालेंगे उसके लिए आपको पूरी वीडियो को वॉच करना है, स्किप नहीं करना है और केयरफुली वीडियो को देखना है। अब हम धारदार नाइफ ले लेंगे और इस तरीके से हम इसके ऊपर कट लगाएंगे। यहाँ पे हमें एक एक इंच की दूरी पे कट लगाना है। और दूसरी बात आपको ख्याल ये रखना है कि यहाँ पे आपको किनारों को नहीं कट करना है, यहाँ पे एक एक इंच की दूरी पे छोड़ देना है। ये देखिए बहुत ही आसान रेसिपी है, हर कोई इसे बना सकता है और खा सकता है। जितनी ज़्यादा बनाने में आसान है, खाने में उससे ज़्यादा मज़ेदार है और बहुत ही ईजी रेसिपी है। ये देखिए इस तरीके से मैंने कट लगा लिया है। यहाँ पे जो आलू वाला मसाला था देखिए बिल्कुल अच्छे से जो हमने ब्रेड क्रम डाला था वो इसके अंदर समा गया है। थोड़ा सा फिंगर पे ऑयल लगा लेंगे ताकि चिपके ना, और इस तरीके से हम ले लेंगे और इसका हम एक इस तरीके से गोला बनाएंगे पहले। और गोला बनाने के बाद इस तरीके से हम इसको चपटा करते हुए इसका सिलेंडर का शेप दे देंगे और इस तरीके से हम कर लेंगे। और अब हम इसमें डिज़ाइन डालेंगे। डिज़ाइन हमें कैसे डालनी है, बहुत ही आसान रेसिपी है, तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में देंगे तो बच्चे क्या टीचर भी फैमिली वाले भी पूछेंगे कैसे बनाया। यहाँ पे देखिए मैंने इसको ऐसे रख दिया है। यहाँ पे आपको कैसे रखना है, यहाँ पे इसको ऐसे रख देना है इस साइड में, देखिए केयरफुली। और इस साइड में रखने के बाद अब हम इसके किनारों को पकड़ लेंगे केयरफुली और इस तरीके से हम इसको रोल करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप चिपकाते जाइएगा आराम आराम से। ये देखिए इस तरीके से करने के बाद ये देखिए हो गया है। एक्स्ट्रा जो आटा बचेगा उसको हम इस तरीके से निकाल लेंगे।
ये देखिए, और यहाँ पे आपको पानी वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए हमारी सुंदर सी डिज़ाइन पड़ गई है, कितनी ज़्यादा देखने में सुंदर लग रही है। जितनी ज़्यादा देखने में सुंदर लग रही है, खाने में उससे ज़्यादा मज़ेदार है और बनाने में उससे ज़्यादा आसान है। देख सकते हैं आप लोग कितनी आसान रेसिपी मैंने बनाई है। और जो ये एक्स्ट्रा आटा है, यहाँ पे स्टफिंग नहीं है, इसको हम फिर से मिला के अपनी दूसरी रेसिपी बना लेंगे, यानी इसी तरीके से हम बाकी बना लेते हैं फिर आप। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने रेडी कर लिया। आप इस तरीके से बना के इसे आप अपने डिब्बे में भर के भी रख सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ली, आप चाहे तो इसकी जगह पे पैन भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। जब तक आपका तेल गर्म नहीं होगा आपको कुछ भी नहीं करना है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से हथेली को ऊपर रखना है और चेक करना है। अगर हथेली पे आपको भाप लग रही है यानी गर्माहट लग रही है तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इस नाश्ते को ना हम हाई फ्लेम पे बनाएंगे ना ही लो फ्लेम पे, हम इसे बनाएंगे मीडियम फ्लेम पे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि डालते ही तुरंत पलटने की गलती नहीं करनी है और एक बार में उतना ही डालना है जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। बहुत ही आसान रेसिपी है, हर कोई इसे बना सकता है। और यहाँ पे आप जो भारी बर्तन लेंगे उससे क्या फ़ायदा होगा, उससे क्या होगा कि रेसिपी बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी और बहुत ही अच्छे से कुक होगी। तो यहाँ पे आपको इसको पलटना नहीं है जब तक ये दो मिनट के लिए कुक नहीं हो जाती है। जब ये दो मिनट में एक साइड से सिक जाएगी तब इसको हम पलटेंगे और आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी में भूल जाएंगे। तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। अब इसको हम टर्न कर देंगे। यहाँ पे इस तरीके से नाइफ से हम इसको टर्न कर देंगे या फिर छोटे चम्मच की सहायता से भी टर्न कर सकते हैं। और इस तरीके से हम टर्न करने के बाद इसे दूसरे साइड भी दो मिनट पकाएंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है दूसरे साइड से अच्छे से पकते हुए, दोनों ही साइड से बिल्कुल अच्छे से डन हो गया। अब इसको हम निकाल लेंगे। निकालने के लिए इस तरीके से छन्ने का इस्तेमाल करेंगे और इस तरीके से छन्ने में आप निकालेंगे तो एक्स्ट्रा जो ऑयल होगा वो उसी में वापस चला जाएगा, बिल्कुल भी रहेगा नहीं। और ये देखिए कितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है और बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर नहीं आई, तेल हमारा बिल्कुल साफ़ है। तो यहाँ पे जो हमने ब्रेड क्रम्ब डाला था उसका फ़ायदा ये होता है कि वो स्टफिंग को बाहर जाने से बचाता है। तो यहाँ पे जो हमारा बचा हुआ मिश्रण था उससे हम आपको दूसरा नाश्ता बनाना बताएंगे। तो चलिए बताते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा मिश्रण बच गया था उसको हम क्या करेंगे, उसको हम इस तरीके से पहले हथेली पे ऑयल लगा लेंगे एक से दो बूंद, और इस तरीके से ले लेंगे और इस तरह से हम इसको गोला बनाएंगे। और गोला बनाने के बाद इस तरीके से चपटा कर लेंगे, ये देखिए। और चपटा करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा घोल था देखिए गाढ़ा हो चुका है, पहले पतला था लेकिन अब ये फूल गया है तो गाढ़ा हो गया है। अब इसके अंदर हम इसको डाल देंगे और इस तरीके से एक से दो बार घुमाएंगे ताकि इसके ऊपर घोल हमारा अच्छे से लग जाए। और फिर एक्स्ट्रा घोल हम निकाल लेंगे और यहाँ पे हम इसको ब्रेड गम के अंदर डालेंगे जो हमने बचा के रखी थी, ये देखिए। और सूखे हाथ से इसके ऊपर डालेंगे इस तरीके से।
और इसको अच्छे से कोट कर लेंगे। अगर आप वो नाश्ता नहीं बनाना चाहते तो ये बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे जो एक्स्ट्रा होगा उसको हम निकाल लेंगे। इस तरीके से बना के आप इसे हवाबंद डिब्बे में भर के रख सकते हैं। जब आपका दिल करे या मेहमान आया बना के इंजॉय कर सकते हैं और गर्मा गर्म मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बना लेते हैं। तो यहाँ पे मेरा मिश्रण थोड़ा है, अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आपको मिश्रण और ज़्यादा बनाना पड़ेगा। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मेरे रेडी हो चुके हैं, चार कटलेट बन चुके हैं। अब चलिए इसको चलते हैं बनाने की प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। जब तेल गर्म हो जाएगा तब गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इस रेसिपी को बनाएंगे, हाई फ्लेम पर नहीं बनाना है। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसको डालते ही तुरंत पलटने की गलती नहीं करनी है। तो देखिए इस तरीके से डाल दिया। अब दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। दो मिनट के बाद अब इसको हम टर्न कर देंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आप इसी तरीके से बना के इसे स्टोर करके रख सकते हैं। जब आपके मेहमान आए या बच्चे का दिल करे कुछ चटपटा खाने का तो आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से पकते हुए। तो यहाँ पे टोटल इसको बनाने में मुझे चार मिनट का टाइम लगा है। कितना बढ़िया तरीके से हो गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे और इस तरीके से हम इसको साइड में रखेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस चला जाए। देख लीजिए कितना ज़रा खूबसूरत लग रहा है देखने में। जितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में ज़्यादा मज़ेदार है और आप इसके सामने समोसा और कचौड़ी को भूल जाएंगे। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल जग कितना ज़रा खूबसूरत लग रहा है। जितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में से ज़्यादा क्रिस्पी है। चलिए आपको दिखा देते हैं। ये देखिए कितना ज़रा क्रिस्पी बना है और अंदर से बिल्कुल हार्ड नहीं है, इस तरीके से सॉफ्ट है। स्टफिंग देख सकते हैं कितने बराबर से फिल है और इस वाली चटनी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है वो अलग ही लेवल का है। आप एक बार इस नाश्ते को इस चटनी के साथ चख लेंगे तो जब भी नाश्ता बनाएंगे चटनी ज़रूर बनाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप इसे बच्चों के टिफिन में और पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन करे तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, डिज़ाइन बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। अगर आप इसे केचप के साथ एंजॉय करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इसे केचप के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये मेरा घर का बना केचप है जो पूरे साल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। उससे पहले मैं आपको दूसरी रेसिपी दिखा देती हूँ कि दूसरी रेसिपी भी हमारी बहुत ही कमाल की बनी है। ये देखिए कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है, सारी हमारी इसी तरीके से क्रिस्पी बने हैं। अंदर से ये भी बिल्कुल सॉफ्ट है, मुंह में मिलने बने हैं और इस चटनी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। अगर आप चटनी के साथ नहीं खाना चाहते तो केचप के साथ एंजॉय कीजिए, बच्चों को केचप के साथ दीजिए। तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। और कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा पसंद आई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए। और रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इस रेसिपी को एक बार बना के एंजॉय ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही कमाल की दोनों ही रेसिपी है। तो फ्रेंड चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा, मैं जा रही एंजॉय करने। आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। रेसिपी कैसी लगी बताइए। Love you all, bye and take care. मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई रेसिपी के साथ।